हाई एवरीवन कैसे हो आप सभी लोग आयोब आप लोग अच्छे होंगे मैं हुरा हुल जे इस फ़ाल हैं स्वागत करता हूँ आप सभी के एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे आर टुटोरियल्स में फ्रेंड्स आज अगेन आपके सामने एक most important history का lecture वीडियो लेकर आगया दोस्तों जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे 8 standard के लिए history subject का एक और new fresh and betterी chapter जिसका नामे chapter number 3 effects of British rule आज इस chapter का हम पहला lecture यानि lecture number 1 आपके लिए लेकर आगया है जो की again एक बहुत ही ज्यादा important lecture वीडियो होने वाला है तो दोस्तों आपको एक चीज़ बता दो कि आपने इसके पहले lecture number 2 में British government के बारे में बहुत सारी चीज़े आपका जो East India Company जैसे मैंने बताया ता previous chapter के अंदर East India Company कैसे हमारे इंडिया में घुसी और धीरे-धीरे उन्होंने दीरे-धीरे बाकी जो प्रोविंस थो उनको कबजा करना शुरू किया और व्यापार जो है बढ़ा दिया और धीरे-धीरे हमारे इंडिया को ही कबजा कर ल जोग्राफ़ी के, Political Science के, Civics के, जो भी है English grammar के हर चीज हमने पूरा का पूरा complete करके पहले ही रखा हुआ है पहले ही ऐसे वीडियोस हमने record करके upload करके रखे हुए है कहां पे मिलेगा अप लोगो आपको मिल जाएगा आपके playlist section के अंदर playlist में चले जाना दोस्तों वहां पे द देखें और conceptual knowledge को clear करें और इसके अलबाद दो और चैनल है हमारे यूटूब पे जिसका नामे जे आर टॉक्स और एक और है जे आर व्लोक्स जो हमने आपके लिए बनाया व्लोगिंग चैनल उसको भी जाके देखलो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपने अभी त के थिर रहा तो वह हम लोग का पहला हेडिंग आज का एक डरेटा इस्ट अब्लिश्मेंट ऑफ देश्ट इंडिया कंपणी यानि की जो इस्ट इंडिया कंपणी जो आहिए थी बृटिश की उन्होंने कैसे एस्टाब्लिश्ट किया खुदको सब्सक्राइब को ड़िके चाप्टर के अंदर थोड़ा बताया था आपको पता होगा यह चीज ठीक है न एक चीज आपको बताया था तो इस इंडिया कंपणी जो था उस सबसे पहले कहां पर आई नाम से पता थे ले इस तो पहले उन्होंने कोलकाता के प्रोविंस में आया उन्होंने उस दौरान जो को एक्स्प्लोर करने लगे जोग्राफिकल डिस्कवरीज होने लगी तो इंडिया का पता चल गया लोगों को ठीक है तो इंडिया का जो पता चला वो तीन सबसे पावरफुल जो यूरोपियन कंट्रिस थी वो थी दोस्तों पॉर्टुगिस फ्रेंच दच और ब्रिटिश ये बहुत कुछ पावरफुल कंट्रिस थी वो टाइम पे यूरोप में तो यूरोपियन जो इस कंट्रि जो मैं बात कर रहा हूँ पॉर्टुगिस थे दच वाले थे फ्रेंच थे और ये ब्रिटिश थे तो इनको पता चल गया जब तो इन्होंने क्या सोचा कि क्यों न हम इंडियन मार्केट में घुसेंगे मतलब इंडिया में घुसेंगे और यहां पर अपना दबदबा कायम करेंगे और पूरे के पूरे के पूरे शहर में पूरे के पूरे कंट्री के अंदर हम अपना राज्य जो है एस्टापलिश करेंगे और यहां के लोगों को और हमारे जो लोग है उनको आपस में लड़ाने के लिए और यहां पे जो भी wealth है जो खजाना है हमारे देश में सोनी की चीडिया जो हुआ करती है हमारा देश उसको लूटने आये थे तो यह चीज जो है इनके मन में चलने लगी ठीक है फिर जो बिटीज जो थे वो दीरे- लेकिन इनके बीच में को अना रहा था Portuguese people जो की पहले से ही आके थे वो रिटीज के पहले पॉर्त्यूज जो थे वो हमारे इंडिया में आके बसे वे थे बहुत सारे specific जगापे खहाँ जैसे कि गोवा हूग गया फिर वसई का इलाका हो गया आपके महाराष्ट के अंदर ज पालगा डिस्टिक में जो बोलता हो आपको वसाई भी उदर ही आता है आपको पता होगा अगर आप लोग भी होंगे बहुत सारे लोग वसाई से भी लॉंग करते होंगे तो यह सब चीज जो है वो होने लगा ठीक है उसके बाद यहां पर क्या हो गया तो पॉर्टुगीस ज तो यार हम दोनों आपस में क्यों लड रहे हम दोनों क्या करेंगे मिल के एक तरीके से ट्रेड करेंगे यहां पर और इंडिया में जो अपना काया में डॉमिनेंस जो है वो अपना इंडिया के उपर बनाएंगे ठीक है तो यह धीरे-धीरे करके इन्होंने पूरा का पूर का शामना करना पड़ा किसको British को क्योंकि British इतना जल्दी established नहीं कर पाया था खुद को पूरे इंडिया के अंदर बहुत सारा टाइम लगा उसको तब जाके उसने पूरे इंडिया को कपजा किया तो यह सब कैसे किया वो हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले टॉपिक में जिसका रामे British and Marathas तो यहाँ पर जो next topic आ रहा है हमारा British and Marathas इसमें बहुत बड़ा conflict है यहाँ पर देखो British and Marathas आप सभी को पता है Marathas का योगदान हमारे country के लिए कितना बड़ा रहा है जब शिवाजी महराज थे वो टाइम पर हमारा जो मुगल पावर हुआ करता था किस प्रकार खदेड़ा है उनको और किस प्रकार अपना जो पावर है एस्टाबलिश किया है ठीके ना स्वाराज जी को एस्टाबलिश किया है वो शत्रेपति शिवाजी महराज ने करके दिखाया था लेकिन उनके बाद जाने के बाद दीरे दीरे महराथा पावर क्या हो गया था कमजोर हो गया था ठीके ना तो British जो है सबसे main center बन गया था western side में, यानि पूरे इंडिया का जो west इलाका है, western जो इलाका है, उसमें सबसे ज़्यादा attractive कौन था, Mumbai था, वो टाइम पे Bombay कहा जाता था, अलग-अलग नाम थे, ठीके न, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा territories थी थी, उसको acquire करने की, उसको Mumbai, Bombay के जो इलाके थे, वो किसके अंडर में थे, Marathas के अंडर में थे, क्योंकि यहाँ पे तो Marathas के चलता है, ठीके, तो Marathas के अंडर में ये था, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा पकड़ बना के रखे थी, यानि Marathas जो है, इतनी आसानी से वो चीज, किसको British को swapने वाल ठीके न, तो Marathas जो Empire था, उसमें बहुत सरे पेशवा भी आके रहें, तो पेशवा जो माधव रहा थे, उनकी जब देथ हुई, तो उनके जो अंकल थे, रगुनाथ राओ, ठीके न, उन्होंने British को approach किया, British के पास गए, क्योंकि उनको लालच था, कि मैं पेशवा बन जा तो हुआ ये था, कि जो पेशवा शिप के लालच में जो रगुनाथ राओ जो थे, उन्होंने यहां पर British को बहुत जादा help किया, उसको अंडर में आने दिया, याने की मुंबई में आने दिया, तो इसी की बदोलत, जो British थे, दीरे-दीरे उन्होंने क्या कर दिया, कि अगलो मराथा वार, ये बहुत ही फेमस लड़ाई जैसे, आपको बताया था मैंने, बैटल अफ पानी पर्थ, बैटल अफ प्लासी, ये सब कितने फेमस यूद्ध थे जो इसके पहले के चाप्टर्स में हमने डिसकस की है, वैसा ही एक अंगलो मराथा वार जो था, अंगल अंगलो मराथा वार, ये भी बहुत ही ज्यादा क्या था, एक फेमस वार था, यानि कि पूरे के पूरे जो मराथा थे और बिटिश के बीच में जो लड़ाई लड़ी गए थी उसको नाम दिया गया था, अंगलो मराथा वार, इसमें क्या हुआ था, तो ये वार जब था, यहाँ पे वो पहले अंगलो मराथा वार जो है वो दिरे दिरे यहाँ पे खतम हुआ, कब खतम हुआ लगबग 1782 में, ठीक है न, 1782 में यहाँ पे ये सब चीज खतम हुआ, ठीक है, ये अंगलो मराथा वार जो है पहला यहाँ पे खतम हुआ, उसके बाद आया यहाँ पे Subsidiary Alliance, यानि कि लोगों ने मिलके अपना Government, गवर्मेंट नहीं बोलूँगा, लेकिन Alliance बोलते हैं मिल जूलके गठबंडन करना, वैसा वला यहाँ पे शुरू किया, तो हमारा अगला टॉपिक यहाँ पे है Subsidiary Alliance ओके, तो यह जो Subsidiary Alliance है इसमें क्या-क्या चीज़े हुए थे, तो अगर बात करें 1798 में 1798 में जो Lord Wellesley थे, ठीके न, इनका नाम में लिख रहा हूँ यहाँ पे Lord Wellesley जो थे, वो इंडिया में आ गए थे as a Governor General, यानि कि Britishers थे तो जब British की Government Establish होने लगी तो वहाँ पे जो Lord Wellesley थे, इनका नाम में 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 अराइव किये और उनका जो में मोटीव था, जो इंडिया में आये थे, इनका में मोटीव क्या था में तरीका क्या था, आने का मकसद ये था कि वो British को domination करवाना चाहते थे पूरे इंडिया की उपर क्योंकि वो जो थे थे थोड़े से शडंत्रकारी, अकडू भी थे थोड़े तो उन्होंने बोला कि यार अब भी तक British ने पूरे इंडिया की उपर डायरी अलाइंस जो टॉपिक है हमारा, वो बहुत सारी लोगों के साथ मिल जूल के साइन किया, खास कर इसमें कौन शा मिलता, इंडियान रूलर्स, क्या हमारे इंडियान जो रूलर्स थे उनको पॉलिडिक्स के बारे यह एलाइंस में जो इंडियान रूलर्स थे उन्होंने एक तरीके से एशॉर्नेंस ले लिया कि जो British का military है उसको provide किया जाएगा, यानि कि आपके ओपर अगर कुछ भी होता है तो British military उसको help करेगी और आपको भी बदले में हमें help करना पड़ेगा तो यह सब चीजे होने लगा, तो कुछ conditions रखी गई थे यह सब चीज के ओपर जो Indian rulers थे, वो British army के साथ उन्होंने क्या किया था, यह चीज maintain कर लिया था कि आप हमें बदले में धन दे दो, हम आपको यहाँ पर support provide करेंगे तो इस प्रकार जो यह चीजे है, वो होने लगा था, ठीके न, और दीरे-दीरे यह सब चीज होने लगा तो ruler जो थे न, वो time पे कोई भी alliance या फिर कोई भी power में यहाँ पे नहीं थे कि यहाँ पे rulers के पास कोई भी दूसरे alliance नहीं था, यानि कि कोई partner यहाँ पे नहीं था लेकिन British ने उनको क्या बोला था, उन्होंने एक चीज बोला था, ब्रिटीश को, क्या बोला था कि यारी जो ब्रिटीश है न, यह बहुत ही 4 लाग थे जैसे मैंने बोला, तो उन्होंने बोला कि हम आपको बदले में cash दे देंगे, आपको बहुत धन दे देंगे, आप क्या करो, हमको support कर दो, बस यही चाहिए और यह किसका शर्डेंतर था, यह ब्रिटीश का शर्डेंतर था, क्योंकि उनको एक राज जैसे मतलब नहीं था, उनको पूरे इंडिया से मतलब था, वो ऐसे थे, कि उनका यह मानना था, कि हम पूरे इंडिया को उपर कपजा करेंगे, तो यह सबी चीज होने लगा, और दीरे-दीरे जो rulers थे, उन्होंने British के residents को accept करना शुरू किया, और कुछ Indian rulers थे, जिनों ने यह जब चीज accept किया, जो system था British Government का उसका accept किया, जिसके वज़े से अपना जो freedom था, उनको कुरबान करना पड़ा, क्योंकि देको British बहुत चालाग थे, British के बास military power बहुत अच्छा अलग-अलग ऐसे princely state में ऐसे जाएंगे rulers के पास एंधीरे दीरे इनको अपने कपजे में लेंगे तो जब rulers के पास जब जाते थे तो ये क्या करते थे लालस देते थे और जो rulers होते थे वो मान जाते थे चलो ठीक है हम आपको support करेंगे लेकिन इसके वज़े से जो rulers होते थे ना, उनका freedom चला जाता था क्योंकि British condition रखते थे कि हम जैसा बोलेंगे आपको वैसा ही करना पड़ेगा, तो ये जो चीज होती है दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, freedom बोलते हैं आपको करना है तो करना, नहीं करना है तो मत करना क्योंकि आप freedom हो, आप independent हो ना वैसे ही ये टाइम में जो rulers थे वो independent नहीं रहे गए थे क्योंकि इनके उपर British का दबदबा हो गया था, British ने इनके उपर control ले लिया था, तो 1802 में क्या हुआ 1802 में, देखो 18th century, 1802 में क्या हुआ, कि जब Baji Route 2 थे, उन्होंने subsidiary alliance जो है, वो British के साथ sign कर दी, यानि कि एक तरीके से जो subsidiary alliance था, उनके साथ उन्होंने treaty को sign कर लिया, treaty का मतलब क्या होता एक तरीके से आप बोल सकते हो, bond sign करना agreement बोलते हैं, हम लोग, जैसे हम लोग कई पर भी room लेते हैं, और कुछ काम करते हैं, तो agreement होता है, correct है तो agreement एक sign हुआ, किसके बीच में 1802 में, Baji Route 2 जो थे उन्होंने sign किया, किसके साथ, British के साथ ते के न, यहाँ पर mention कर देता हो, किसने sign किया जो बाजी राओ थे, वो टाइम पर बाजी राओ, सेकेंड वाले, ठीके न, फर्स्ट वाले न, बाजी राओ टू में बात कर रहा हो, जो माराथा से बिलॉंग करते थे, ठीके न, तो उन्होंने subsidiary alliance, British के साथ, यह किया, और यह जो alliance है, यह बहुत ही ज़्यादा, माना जाता है, well known for the treaty of the Vassai, आपका Vassai आपको पता ही है, ठीके न, हमारे महाराष्ट में आता है, तो Vassai जो था, इसका treaty माना जाता है, यह बहुत ही well known treaty है, ठीके न, इसमें इस चीज़ को sign किया गया, Vassai treaty में, और इसी treaty के बदौलत, जो थे न, कुछ मराठास, जो सरदार थे, उनको यहाँ पर शामिल किया गया, जिसके वज़े से क्या हो गया, कि एक second Anglo-Maratha war होने लगा, यानि कि एक तरीके से, लडाई जो है, उसकी नॉमत आ गई, और बाब में जब British जीत गए, क्योंकि उव्वियसली उनके पस power जादा था, तो जब British जो है, इस लडाई को जीत गए, तो हुआ ये था कि बहुत सारे British जो थे, इन्होंने पूरे के पूरे Maratha state के ओपर कबजा करने की कोशिश की, क्योंकि जो Anglo-Maratha war second वाला हुआ, Anglo-Maratha war, जिसमें British और Maratha का फिर से एक बार लडाई जब हुआ, दुसरी बार, ठीके न, दुसरी बार जब लडाई हुआ, तो यहाँ पर क्या हुआ, कि British की victory हो गई, यानि कि जीत हासिल कर लिया इन्होंने, और यह जीत हासिल करने के बाद, इनके manpower और military action के वज़े से दिरे-दिरे, इन्होंने पूरे के पूरे Maratha state के उपर, Maratha जो उनका state था, उसके उपर धीरो धीरे उन्होंने अपना dominance और कपजा करना जो है, वो शुरू कर दिया, एन्द धीरे-दीरे क्या हो गया, कि यह जो था बहुत ही ज़्यादा increase हो गया, जिसके वज़े से बाजीराव 2 के लिए यह बहुत ही ज़्यादा क्या हो गया, इन्तॉलरेबल, यानि कि शेहन सक्ती के खिलाव, अब बस हो गया, अब मैं शेहन नहीं करूँगा, ऐसा वाला हाल जो है, वो यहाँ पे हो गया था, ठीके न, यहाँ पे ब्रिटीश के अगेंश्ट में इसलिए वार जो है लड़ना पड़ा, उसके वज़े से जो बाजीराव 2 थे, उनको यहाँ पे हार मानना पड़ा, यानि कि जब लड़ाई लड़ी गई, तो बाजीराव 2 जो थे, वो डिफीट हो गया, यानि कि हार गय, लड़ाई जो थी, उनको हार का सामना करना पड़ा, ब्रिटीश के अगेंश्ट में, और उन्होंने 1818 में, ब्रिटीश को सरेंडर कर जया, जैसे कि हम लोग कुछ गुनाह करते तो हम पुलिस के पास सरेंडर करते, कि ठीक है, आप मुझे अरेश्ट कर लो, वैसा ही यहाँ पे, जो तरह शिंदे के कंट्रोल में था, आप देखो, मुगल्स की भी बात आ गई, अब जैसे कि मैंने बोला, कि दीरे दीरे जो ब्रिटीशर्स है, उन्होंने क्या किया, कबजा कर लिया, दीरे दीरे, मराथा के अगेंश्ट में कबजा कर लिया, सबसे पावरफुल क्या होता है दिल्ली होता है, मुंबई, मराथा, कबजा हो गया, ठीके चलो, पाजीराव टू जो हार गए, सरेंडर कर लिया, तो ब्रिटीश ने पूरा का पूरा मराथा स्टेट को कबजा कर लिया, लेकिन पूरा इंडिया को कबजा कर पाएगे अभी तक, नहीं, पूरा इंडिया था, दौलत राओ, सिंदे, दौलत राओ, शिंदे के कंट्रोल में था, अब ब्रिटीश ने क्या सोचा कि क्यों न मैं इनको भी अपने कबजे में लेलू, अंडर में लेलू, तो पूरा का पूरा सल्तनेट, यानि की मुगल जो है, वो हमारे कबजे में आ जाएगा, अब जब वो कबजे में आ गया, दिल्ली हमने फते कर ली, तो पूरा का पूरा इंडिया, इंडरिकली हमारे कंट्रोल में, डॉमिनेशन में आ जाएगा, तो उन्होंने क्या किया, एक तरीके से फाइट किया, और उन्होंने जो शिंदे थे, उनके टूप को, यानि उनकी तुक जनरल लेक ने पूरा का पूरा मुगल जो एंपरर था, उसको कबजे में ले लिया, यानि कि पूरे के पूरे मुगल जो एंपरर था, वो टाइम पे, जो किसके कंट्रोल में था, दौलत राव शिंदे के कंट्रोल में था, लेकिन इन्होंने जनरल लेक ने और उनकी सेना पूरा का पूरा जो मुगल एंपायर था उसको अपने कबजे में ले लिया और इसी के वज़े से जब मुगल एंपायर कबजे में आ जाएगा तो समझ लो हिंदुस्तान भी कबजे में आ गया तो इसी लिए इसी तरीके से पूरा का पूरा हिंदुस्तान जो है उन्होंने व पूरा का पूरा इंडिया को अपने अंडर में कज़े में ले लिया, clear है, तो उमीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा, अब एक और टॉपिक है यहाँ पर जो आज मुझे आखरी जोर पर पढ़ाना है, उमीद करता हूँ ये पहला जो टॉपिक था, Establishments of East India Company और British और Maratha का Subsidiary Alliance ये आपको clear समझ में आ गया होगा, एक चोटा सब टॉपिक और बचा हुए आज के इस वीडियो में बताना चाहूँगा, च्छत्रप्रति प्रताप सिंग्ग अब देखते हैं इनका क्या योगदान है और इनका क्या suggestions और रोल था इसमें ये हम लोग देखेंगे, तो यहाँ पे जो पेशवाशीप था दोस्तों वो तो खतम हो गया था, विकाज बाजुराव 2 जो थे वो उन्होंने surrender कर लिया दिरे दिरे मराठा के अंदर जो पेशवाशीप था, वो पूरा का पूरा खतम हो गया था, तो वो टाइम पे जो छत्रप्रती प्रताप सिंग थे, वो सातारा में ना स्टिल रूलिंग थे, यानि कि वो सातारा में तब भी वो शाशक थे, रूलर थे, कि इसमें सातारा में बात कर रहा हूँ, तो ये वो टाइम पे जब पेशवाशीब खतम हो चुका था, लेकिन महाराष्ट में जो सातारा है, आप में से भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, जो सातारा से बिलॉंग करते होंगे, तो सातारा का जो रूलर था, जो राजा था, आप बोल सकते हो, कौन था, छत्रपती, प प्रताप सिंग थे, उन्होंने यहाँ पे ग्रांट डफ नाम के एक ओफिसर को अपॉइंट किया, और उन्होंने बोला कि वो हमें एसिस्ट करेंगे, ठीके, किनकी बात करो देखो, यहाँ पे जब इनके बीच में, ब्रिटीश का राजपूरे इंडिया में फैल रहा था, तो जब राजा उसके बीच में आएगा, तो एक ट्रिटीश साइन करना पड़ेगा, एक mutual understanding, agreement साइन करना पड़ेगा, तभी तो यह चीज होगा न, तो ब्रिटीश जो थे, इन्हों के इनके साथ, जब प्रताप सिंग के साथ, जब उन्होंने ट्रिटीश साइन किया, तो यहाँ पे एक Grant Duff नाम के officer थे, उनको appoint किया गया, किसको appoint किया गया, Grant, जो ब्रिटीश का एक officer था, जिसका नाम तक Grant Duff, इनको appoint किया गया, एंड बोला गया British की तरफ से, कि यह जो इनसान है, यह आपको, यानि कि चतरपती प्रताप सिंग को assist करेगा, यानि कि आपके काम मे support करेगा, इस तरीके से, क्योंकि देको British, इनको अकेला नहीं छोड़ सकता था, उनके साथ में किसी अपने आदमी को, यानि अपने officer को लगाना चाहता था, इसी लिए यहाँ पे Grant Duff को इसके साथ, यानि कि चतरपती जो प्रताप सिंग थे, उनके साथ यहाँ पे लगा दि इनका दिमाग के कारण, इनको गद्धी से हटा दिया गया, कि इनको चतरपती प्रताप सिंग को दी थ्रोन कर दिया गया, यानि अपनी गद्धी से हटा दिया गया, धीरे-धीरे वो उनको भेज दिया गया, कहाँ पे काशी में भेज दिया गया, यानि कि ट्रांसफर एक पुआप्पूजी गुक्ते, जो की एक बहुत ही लॉयल उफिसर थे चतरपती के टूप में, जो चतरपती प्रताप सिंग्न के चतरपती गुप्ते, यानि की बहुत ही आज्याकारी थे, बहुत ही सच्चे इंसान थे जिनका रैंगो बापुजी गुपते, ठीके ना, बहुती फेमस नाम है, बापुजी गुपते, तो ये जो थे एक बहुती लॉयल ओफिसर थे, कि इसमें छतरपती प्रताफ सिंग के तुगडी में, तो इन्हों ने हार निमानी, इन्हों ने बोला कि मैं लडाई करूंगा, किस से ब बैटल किया, और इसके लिए वो कहां चलेगा, इंग्लैंड में चलेगा, क्योंकि बिटिश आये कहां से थे, इंग्लैंड से आये थे, तो उन्हों ने बोला कि मैं इंग्लैंड जाऊंगा, और आपके खिलाब जो है, लीगल एफ़र्ट के तौर पे लीगल तरीके से कारे इंग्लैंड चलेगा, और लीगल एक्शन लेनी कि उन्होंने कोशिश की, यह कि पूरा का पूरा क्या हो गया, अनसक्सेस्फुल रहा, बात में जो लॉड दल हाउसी थे, इन्होंने यहां पे एडॉप्शन पॉलिसी जो था, उसको रिजेक्ट कर दिया, और ना 1848 में उन लॉड दल हाउसी ने पहले एडॉप्शन का पॉलिसी था, उनको रिजेक्ट कर दिया, और इसके वजेसे यह पूरा का पूरा जो सातारा था, अटरा सो अटर में उनके कबजे में आ गया, यानि कि जो सातारा जो स्टेट था, वो भी किसके अंडर में चला गया, ब्रिटि वीडियो, पहला लेक्चर था, इसके लिए हम लोगने बहुत जादा आपको नहीं पढ़ाएं, थोड़ा सा छोटा ही रखने की कोशिश किया हम इने लेक्चर को, लेकिन बहुत सारे चीजे आज मैंने बताई है, जो आपको बहुत जादा इंपोर्टन लगे होंगे, खास लेक्चर रवर टू, तो उसको बहुत ध्यान से देखना, अच्छे से देखना, आपको सब चीज क्लियर हो जाएगा, तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप करता हूँ, कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तो, प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना है, अपनी राय औ आइकन को हिट करदना, क्योंकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियो को अप्लोड करेंगे, तो आप लोगो नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे एगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के रहें, थाइंक्यू, एंड गुडबाई